कि नमस्कार दोस्तों आज हम इस वीडियो में लेकर की आये हैं बेड की परमुक नसले है नेक्स्ट वीडियो में हमने अन्य नसलों के बारे में चर्चा की थी आज हम लेकर के आया हैं कराकुन्म अभी वस्तर अभी कालीन और जैसल मेरी देखिए कराकुल जो नशल है बेड़ की इसका मूल इस्थान जो उत्पत्ति इस्थान है वह मद्दे एसिया इसका मूल इस्थान माना जाता है मद्दे एसिया इरान इराक आफगानिस्थान वे दक्ष्णी अफ्रीका और पस्मी यूरोप इस कराकुल बेड़ की नसल का उत्पत्ति इस्थान है इस बेड़ की जो विसेश्था होती है इसके नार है मादा है तो नार जो मेंडे होते हैं वो सीन सहीत होते हैं उनके सिर होते हैं और मादा बेड़ के सीन नहीं होते हैं वो सीन रहीत होती है इसका जो आकार होता है वह है मद्यम आकार की होती है इसकी जो उप्योगता होती है कि इसका जो नर होता है कराकुल नर का बहार 90 केजी होता है और मादा का बहार 60 केजी होता है यह नसल मास के लिए उपयोगी होती है और इसके पÈल्ट के लिए पालं किया जाता है जो पमिने को कम उमर कि मार कर दो उसकी perfect की जाती है और उस सब्स करदी हैं और सर्दियों के वज्चतर है को बनया जाती हैं तो इसलिए यह अधिक होती है एक तो मास के लिए मास अधिक निकलता है और दूसरा इसका पैल के लिए क्या जाता है और इसके चोटे वेमने होते हैं उनको कम उबर में मार करके ही जो उसके गुम्रालू उन होती है उसकी खाल प्राप्त की जाती है और उनसे टोपी और सर्धी की वस्तर होते हैं उनको काम में लिये जाते हैं दूसरी यांदी है अवी वस्तता ये का नगर और मालपुरा जो तैसिल है टॉंक जिले की लिगी आवि का नगर और मालपुरा जो तैसिल है वह इसका उत्पत्त्य स्थान माना जाता है रेमुले नसल यह अभी वस्तर जो भेड़ है इसका जो इसको विक्षित की गई है तो यह है रेमुले नसल के मेरी नो जो मेंड़े होते हैं उस और चोक्रा नसल की जो भेड़ होती है उसके संक्रण से यह अभी वस्तर नसल तयार की गई है मेरी नो मेंड़ो और चोक्रा नसल की भेड़ से के वन संक्रण से यह तयार की गई है विक्षित की गई है इसकी जो विसेशता है ओस्त वजन 6 महा में लगभग 12 केजी इसका वजन होता है और एक साल में यह 23 केजी के आसपास वजन हो जाता है और मेमनों की जो वार्षिक जो जन्मदर होती है वह 13 दसमलव 21 परतिसत होती है यनि कि एक साल की आंदा इसकी जो वार्षिक जन्मदर है वह 13 दसमलव 21 परतिसत होती है और 6 महा में ही लगभग 12 केजी वजन हो जाता है और एक साल की उमर में 23 केजी वजन हो जाता है इससे अभीवस्त्र जो बेड है इसमें लगभग एक बेड से चार दो से चार केजी उन प्राप्त होती है त्रती बेड से दो से चार केजी उन की प्राप्ती होती है इसके बाद बाता है अविकालीन अविकालीन ये मालपुरा टॉंक चिले की तैसियल में इसका उत्त्तिस्थान है और ये अविकालीन जो नसल है यह भी मेरिनों मेंडोफ और मालपुरा जो बेड़ है जो हमने नेक्स्ट वीडियों में पढ़ाया था तो मालपुरा जो भेड है उसके संक्रण से प्राप्त होई अविकाली भेड है तो इस प्रकार से इसको विक्षित किया गया और यह हमारे जो भी यह संक्रण का जो कारी किया गया है इसमें संक्रण का जो कारी किया गया है उसमें हमारे जो केंद्रिय भेड उन अनुसंदान सनस्थान है केंद्रिय भेड उन अनुसंदान के अदर के दुआरा यह नसल विक्षित की गई है और यह नसल यह जो सनस्तान है यह मालपुरा टोंक में है तो केंद्रिय भेड उन अनुसंदान के अंदर मालपुरा टोंक के दुआरा मेरिनो मेंडो और मालपुरा भेड की नसल से यह संक्रण से कात की वी नसल है इसके बाद में इसकी जो विशेशता होती है यह इसकी उन्द पतली होती है और एक वर्ष की उमर में लगभग इसका जो वजन होता है वेड का वह है पचीस केजी के आसपास हो जाता है लगभग में होता है इसकी जो उप्योगता है छै माहा में इसमें लगभाग एक दसमलो एक तीन केजी एक किलो तेरा ग्राम की लगभाग उनकी प्राप्ति होती है और बेहडों से टपिंग जो छोटे बच्चे होते हैं टपिंग सथानमपइंट नुपांच प्रतिसत और मेमनो के पैदा होने का 81 दर्समलो चार साथ प्रतिसत है और उन से उत्तम किसम के कालीने बनाएं जाते हैं तो इस प्रकार से यह हैं अभी कालीन वेहडी की उप्योंगता होती है इस उप्योंगता के लिए इसका पालन किया जाता है अगी आती है जैसल मेरी देकि जैसल मेर दुराजस्तान का जिला है जैसल मेर तो वहां जैसल मेर मूल रूप से इसका उत्पत्ति इस्तान माना जाता है और इसके अलावा जोधपूर और बाड मेर का दुछेतर है जिला है वहां पर भी इसका विश्तार है तो जैसल मेर जिला इसका उत्तिस्तान है और जोदपूर बाड़ मेर यहां पर भी यहां जैसल मेरी नसल की भेड पाई जाती है अब इसके बाद में देखते हैं कि इसकी जो सारीक विशेचता है आकार में बड़ी होती है सारीक जो आकार होता है शरीर अधिक बड़ी आकार में होता है सुद्रिड होता है हस्ट पुस्ट होता है वरगा कार में होता है सिर बड़ा होता है नाक रोमन लिपी आकार में होता है चहरा काला या भूरे रंग का होता है और कान लंबे लटके होई होते हैं और इस नसल की बहेड सींग रहित होती है और पूंच के लंबाई लगभाग 28 सेंटिमेटर की होती है तो इस प्रकार से इसकी साधरी के विशेजता है और इसकी दो प्यूपता है कि जैसे मेरी बहेड से उत्तम किसम की सफेद उन से 3.2 kg की उन पराफ्त होती है एक किलो 800 ग्राम से 3.2 kg की जाती है सफेद उत्तम सरेन की उन पराफ्त होती है इसकी दो नर्का बाहर होता है वह 32 से 45 kg होता है और मादा का बहार 30 से 36 kg होता है और जैसे मेरी वह भेड है तो इससे गोग अधिक मास के प्रापती ऑकटी है तो यह उन प्रापती के लिए और मास प्रापती के लिए कर दो